Hlo aspirants, नमस्कार। Hope you all are doing well. My name is NITIKA THAKUR and welcome to the SuperNova classes. आज हम पढ़ने वाले हैं Yamuna river in Himachal Pradesh, right. तो Yamuna River से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं कि यमुना नदी का उद्गम स्थान क्या है, क्या क्या उसके नाम हैं, कितने उसकी लेंथ है, क्या क्या ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन कौन से प्लेसेस जो हैं वो Yamuna River के आसपास आपको दिखाई देंगे, तो ये सारे क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे, मैप की हेल्प से जो है उन्हें सॉल्व करेंगे, लर्न करने की कोशिश करेंगे, राइट। तो अगर आपको लेक्चर पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन को आप ऑन कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई भी नई वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Yamuna River से। सबसे पहले देखते हैं इसका उद्गम स्थान कि यमुना जो है वो ओरिजिनेट कहाँ से होती है। तो ये है Uttrakhand, राइट। एंड Uttrakhand में आपको यहाँ पे एक माउंटेन मिलता है, उसका नाम है कलिंद पर्वत, राइट। इस प्लेस का नाम क्या है, ये माउंटेन क्या है, ये माउंटेन है आपका कालिंद पर्वत, ठीक है, कालिंद पर्वत। तो कलिंद पर्वत से जो है वो Yamuna River का उद्गम माना जाता है एंड कलिंद पर्वत पड़ता है बंदर पूंछ मैसिफ में, राइट। ये पड़ता है बंदर पूंछ मैसिफ में, राइट। बंदर पूंछ मैसिफ, मैसिफ होता है group of mountains, group of mountains. तो यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे माउंटेन्स हैं, तो इसके ग्रुप को क्या कहा जाता है, ये है बंदर पूंछ मैसिफ Uttrakhand में। तो बंदर पूंछ मैसिफ में ही एक इंपॉर्टेंट पीक है, उसका नाम है कलिंद पर्वत। तो कलिंद पर्वत में आपको एक ग्लेशियर यहाँ पे मिलेगा, इस ग्लेशियर का नाम है चंपासर ग्लेशियर, राइट। क्या नाम है, चंपासर ग्लेशियर, ठीक है, चंपासर ग्लेशियर है। एंड यहीं पे कुंड है, इस कुंड का नाम है सप्त ऋषि कुंड, ठीक है, सप्त ऋषि कुंड। तो सप्त ऋषि कुंड से जो है वो कौन सी रिवर निकल रही है, Yamuna River निकलती है और आगे की तरफ फिर ये बहेगी। तो Yamuna River का उद्गम स्थान क्या हो गया, बंदर पूंछ मैसिफ में एक माउंटेन है, इसका नाम है कलिंद पर्वत, ठीक है। कलिंद पर्वत पे भी एक ग्लेशियर है, उस ग्लेशियर का नाम क्या है, चंपासर ग्लेशियर। वहीं पे ही एक कुंड है, उस कुंड का नाम है सप्तऋषि कुंड। तो सप्तऋषि कुंड से जो है कलिंद माउंटेन के ऊपर से ये रिवर निकलती है, Yamuna River, और आगे की तरफ ये बहे। तो ये हो गया इसका उद्गम स्थान, क्लियर। अब देखते हैं नाम कि Yamuna River के क्या-क्या नाम हैं। तो पहला नाम है Yamuna River का कालिंदी। वाई कालिंदी? बिकॉज ये जो है वो कौन से माउंटेन से निकल रही है, कलिंद माउंटेन से, ठीक है। तो कलिंद माउंटेन से निकलने के कारण ही इस रिवर का नाम क्या है, कालिंदी रिवर, ठीक है, कालिंदी।
कालिंदी एंड इसे ही क्या कहा जाता है? कालिंदजा, ठीक है, कालिंदजा, ठीक है, कालिंदजा। तो दो नाम हो गए ये इसके, एक कालिंदी और दूसरा हुआ कालिंदजा, क्योंकि ये कहाँ से निकल रही है? कलिंद माउंटेन से। और दूसरा इसका रीज़न क्या हो सकता है, और प्राचीन समय में Sirmaur, शिमला, सोलन वाला जो ये एरिया है, यहाँ पे जो जनपद था उनका नाम था कुलिंद, ठीक है, कुलिंद। प्राचीन समय में कुलिंद जनपद जो है वो इस एरिया में था, Sirmaur, शिमला एंड सोलन में। तो इस कुलिंद जनपद के किनारे से ही ये रिवर बह रही थी, इसीलिए इस रिवर का जो नाम है वो कालिंदी पड़ गया, ठीक है। या फिर आप ये भी समझ सकते हैं कि कालिंदी रिवर यहाँ से बह रही थी, इसीलिए इस जनपद का नाम जो है वो कुलिंद पड़ गया। साइमल्टेनियस ये हो सकता है हमारे पास, राइट। तो इसके नाम के दो रीज़न हैं, एक तो कलिंद माउंटेन से ये ओरिजिनेट हो रही है और दूसरा कौन सा जनपद था यहाँ पे प्राचीन समय में, तो कुलिंद जनपद था। तो दो नाम ये हो गए। इसके अलावा जो Yamuna River है, Yamuna River का संबंध जोड़ा जाता है सूर्य भगवान से, राइट। जो सूर्य हैं उनकी पुत्री कहा जाता है Yamuna को, इसीलिए इसका एक और नाम है सूर्य तनया, राइट, सूर्य तनया। तो सूर्य मतलब सूर्यदेव और तनया कहा जाता है बेटी को, ठीक है, बेटी पुत्री का पर्यायवाची है तनया। तो सूर्य तनया भी किसे कहा जाता है? Yamuna River कहा जाता है। एंड इनका एक और नाम है यमी, ठीक है, Yamuna River का ही एक नाम है यमी, क्योंकि ये जो है वो यमराज की बहन है। वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। यमराज की जो बहन है वो कौन है? यही Yamuna River ही है, इसीलिए इनका नाम है यमी। और जो भाई दूज का त्यौहार हम लोग मनाते हैं वो भी, अ, जो Yamuna River है उन्हीं को ही डेडिकेटेड वो त्यौहार है। बहुत लंबी स्टोरी है इसके पीछे भी, बट शॉर्ट में आपको सुना देती हूँ मैं। क्या होता है कि एक बार जो यमराज जी है तो उनसे जो है वो नाराज़ हो जाते हैं सूर्यदेव, उनके पिता हैं, उनसे वो नाराज़ हो जाते हैं, उनको कुछ वो श्राप दे देते हैं। तो जो यमी है फिर वो बहुत कठोर तपस्या करती है, घोर वो तपस्या करती है पृथ्वी लोक पे आके अपने भाई की रक्षा के लिए, अपने भाई की सुरक्षा के लिए। तो उसी ओकेजन में जो है वो कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? भाई दूज का, राइट। तो भाई दूज का जो त्यौहार है वो भी किससे संबंधित है? Yamuna River से संबंधित है। एंड Yamuna का ही एक नाम है आसित रिवर, ठीक है, आसित। तो एक नाम क्या हो गया इनका? आसित। वाई? क्योंकि देखिए ये जो कलिंद पर्वत है, कलिंद पर्वत के बेस में एक ऋषि का आश्रम था, उन ऋषि का नाम था असित ऋषि, ठीक है, असित ऋषि। और असित ऋषि ने ही जो है वो सबसे पहले Yamuna River की खोज की थी, ठीक है, Yamuna River को डिस्कवर किया था, इसीलिए Yamuna River को असित रिवर भी कहा जाता है। एंड Yamuna River का संबंध जो है वो कृष्ण भगवान से भी जोड़ा जाता है, ठीक है, कृष्ण भगवान से। तो कृष्ण भगवान की जो एट मेन रानीज थी जिन्हें अष्टभार्या कहा जाता था, क्या? अष्टभार्या। कृष्ण जी की जो आठ मेन रानियां थी तो Yamuna भी उनमें से एक रानी थी। इसके अलावा कृष्ण जी के सोलह हज़ार और रानियां भी थी, ठीक है। तो सोलह हज़ार रानियों के अलावा एट मेन रानीज थी जिन्हें कहा जाता था अष्टभार्या, राइट, अष्टभार्या। तो इस तरह से जो Yamuna River है वो श्री कृष्ण जी से रिलेटेड भी हैं। तो ये सारे के सारे जो नाम हैं वो किसके हैं?
Yamuna नदी के ही सारे नाम हैं। क्या क्या है? कालिंदी है, कालिंदजा है, सूर्य तनया है, यमी है, आसित रिवर है, और इसके अलावा कृष्ण जी की अष्टभार्या में से एक ये हैं, ठीक है। तो ये हो गए इसके नाम। अब देखते हैं कि लोकेशन क्या है, ठीक है, Yamuna River की। तो आप देखें ये है कलिंद पर्वत, कलिंद पर्वत से Yamuna River निकल रही है इस तरह से, एंड आगे आएंगी ये और Sirmaur, ठीक है, Sirmaur की बाउंड्री से ये टच करते हुए निकलेंगी आगे की तरफ को, एंड आगे हरियाणा में ये फिर बह जाएंगी। क्लियर? तो आप देख रहे हैं कि Uttrakhand और Sirmaur की बाउंड्री बना रही है कौन सी नदी? Yamuna नदी, ठीक है। तो Yamuna River जहाँ से Himachal Pradesh में एंटर करती है वो प्लेस है खोदर माजरी, राइट। ये प्लेस कौन सा है? ये प्लेस है खोदर माजरी प्लेस, राइट, खोदर माजरी। इसके अलावा यहीं पे एक छोटी सी जगह है, उसका नाम है डाक पत्थर, ठीक है, डाक पत्थर प्लेस है। एंड इसके अलावा सहस्त्रधारा, ठीक है, सहस्त्रधारा। ये तीनों प्लेसेस आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि किस प्लेस से जो है वो Yamuna एंटर करती है Himachal Pradesh में। तो जो मोस्ट फेमस प्लेस है वो तो खोदर माजरी है कि खोदर माजरी से वो एंटर कर रही है Himachal Pradesh में, ठीक है। डाक पत्थर जो छोटा सा एरिया है वो इसी के ही अंडर वो एरिया आ रहा है, एंड सहस्त्रधारा वाला एरिया भी आपको यहीं पे ही मिलता है, ठीक है। तो कुछ भी आपसे पूछ सकता है, खोदर माजरी की जगह कोई भी और प्लेस आपसे पूछ सकता है, क्योंकि एक जगह पे जो बहुत सारे छोटे छोटे प्लेसेस आसपास पड़ते हैं। तो ये तीन नाम आपने बहुत अच्छे से याद रखने हैं, खोदर माजरी, डाक पत्थर एंड सहस्त्रधारा। इन प्लेसेस से जो है एंटर करती है Yamuna Himachal Pradesh में, राइट। और एग्जिट कहाँ से करेगी, कहाँ से बाहर निकल जाएगी? इस प्लेस का नाम है tajewala, ठीक, ठीक है, tajewala. तो tajewala place से जो है वो Yamuna River निकल जाती है हरियाणा में। इसी के पास एक बहुत छोटी सी जगह है यहाँ पे, उसका नाम है हाथिनी कुंड, ठीक है, हाथिनी कुंड। तो हाथिनी कुंड भी आपसे पूछ सकते हैं कि किस प्लेस से निकलती है, तो हाथिनी कुंड से, राइट। तो एंट्री कहाँ से कर रही है, एग्जिट कहाँ से कर रही है, आपको नाम पता होने चाहिए। खोदर माजरी, डाक पत्थर, सहस्त्रधारा, इन प्लेसेस से एंटर कर रही है, एंड एग्जिट tajewala place से या फिर हाथिनी कुंड आपसे पूछ सकते हैं। तो एंट्री एंड एग्जिट इसी प्लेस से, जो खोदर माजरी प्लेस है, यहाँ से कैनाल निकाली जाती है इसमें से अलग, ठीक है। ये आपको वैसे ही पता होना चाहिए कि खोदर माजरी प्लेस पे जहाँ पे ये एंटर कर रही है Yamuna Himachal Pradesh में, वहीं से एक कैनाल निकाली जाती है, उसका नाम है शक्ति नहर, ठीक है। तो कौन सी नहर जो है वो अलग निकाली जाती है, उस नहर का नाम क्या है? शक्ति नहर, ठीक है। तो शक्ति नहर जो है वो अलग से निकल गई। तो ये हो चुकी है इसकी एंट्री एंड एग्जिट के प्लेसेस। अब देखते हैं कि लेंथ कितनी है। तो Himachal Pradesh में Yamuna River कितनी बहती है? ये बहती है 22 किलोमीटर्स, राइट। कितनी? 22 किलोमीटर्स। एंड 22 किलोमीटर्स बहने के साथ साथ ही Yamuna River Himachal Pradesh की सबसे छोटी नदी बन जाती है। तो Himachal Pradesh में बहने वाली नदियों में से सबसे छोटी नदी कौन सी है? Yamuna नदी, ठीक है। कहाँ पे बह रही है वो? तो सिर्फ एक ही डिस्ट्रिक्ट में, और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है? Sirmaur, राइट। तो Sirmaur के बॉर्डर पे जो है Yamuna river बहती है। कितना? 22 किलोमीटर्स। टोटल लेंथ कितनी है Yamuna की? तो टोटल लेंथ है Yamuna की 15-25 किलोमीटर्स, राइट। 15-25 जो है वो टोटल लेंथ है किसकी? Yamuna River की। यमुनोत्री से ये निकल रही है हिमाचल, Uttrakhand, ठीक है, Uttrakhand के बाद हिमाचल, फिर ये जाएगी हरियाणा, हरियाणा के बाद दिल्ली, ठीक है। दिल्ली में जो पल्ला विलेज है वहाँ पे दिल्ली में को, दिल्ली को टच करेगी ये, उसके बाद चली जाएगी फिर ये यूपी। तो यूपी के बाद इलाहाबाद प्लेस पे, ठीक है, इलाहाबाद में किससे मिल जाती है? फिर गंगा नदी से मिल जाती है। तो ये टोटल लेंथ है, ठीक है, 1525 किलोमीटर्स। अब देखते हैं catchment एरिया कितना है इसका। तो catchment एरिया है Yamuna का 2320 स्क्वायर किलोमीटर्स, राइट। 2320 स्क्वायर किलोमीटर्स जो है वो catchment एरिया है, जल ग्रहण क्षेत्र है। catchment एरिया क्या होता है? मान लीजिए ये कोई एक रिवर है, ठीक है, ये रिवर जो है वो बह रही है इस तरह से। अब साथ वाले एरिया से जो है वो कुछ एक नदी इसमें आके मिल जाएंगी, छोटी-छोटी जो स्ट्रीम्स हैं, छोटे-छोटे नाले जो हैं, छोटी-छोटी रिल्स, गलीज, ये सारी की सारी जो है इसमें आके मिलेंगी और अपना पानी जो है वो इस रिवर में वो डाल देंगी, ठीक है। बारिश हो रही है, आसपास के सारे एरिया का पानी जो बह के इस मेन नदी में आ जाएगा। तो ये जो सारा एरिया हो गया साइड वाला, ठीक है, मेन रिवर के आसपास का जितना भी ये एरिया है जहाँ से जो पानी है वो सारा का सारा पानी जो है वो इस मेन रिवर में आ रहा है। तो इस एरिया को क्या कहा जाएगा? साथ वाले एरिया को जल ग्रहण क्षेत्र, ठीक है, catchment एरिया। तो जितने भी एरिया से, साइड वाले एरिया से पानी सारा का सारा मेन रिवर में आता है वो सराउंडिंग एरिया क्या कहलाता है? Catchment area. तो Yamuna का जो catchment एरिया है वो कितना है? 2320 स्क्वायर किलोमीटर।
चलिए अब देखते
हैं ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज मतलब सहायक नदियाँ, कि Yamuna की कौन-कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन-कौन सी सहायक नदियाँ हैं। तो स्टार्ट करते हैं टोंस से ही। किन्नौर से एक छोटी सी नदी निकल के आती है, इस नदी का नाम है रूपिन, ठीक है। एंड यहीं पे Uttrakhand में एक रिवर निकल के आएगी इस एरिया से, इसका नाम है सुपिन। नेटवार्ड प्लेस पे ये मिलती हैं और यहाँ पे जो है ये टोंस नदी का निर्माण करती है। टोंस नदी इस तरह से आगे की तरफ बहेगी और उसके बाद आप देखिए शिमला के साथ हल्का सा बॉर्डर बनाते हुए, तो इस तरह से आगे चलते हुए ये Sirmaur और Uttrakhand का बॉर्डर बनाएगी और आगे चल के कहाँ मिल जाएगी ये? Yamuna River में। तो Yamuna River में ये कहाँ पे मिलती है? कलसी प्लेस पे, राइट। दोबारा देखते हैं एक बार, पहली रिवर कौन सी है ये आपकी? रूपिन रिवर, ठीक है। रूपिन रिवर कहाँ से? किन्नौर वाले एरिया से निकल रही है। दूसरी रिवर आई सुपिन, ठीक है। सेकेंड रिवर कौन सी? छोटी सी सुपिन रिवर है। सुपिन रिवर ओरिजिनेट होती है स्वर्गारोहण ग्लेशियर से, राइट। कौन सा ग्लेशियर है यहाँ पे? स्वर्गारोहण। स्वर्गारोहण ग्लेशियर से कौन सी रिवर निकली? सुपिन नदी, ठीक है। दोनों रिवर्स आई हैं, कहाँ पे मिलती हैं? तो ये दोनों मिलती हैं नेटवार्ड प्लेस पे, ठीक है, इसका नाम है जगह का नेटवार। तो नेटवार प्लेस पे जो है रूपिन और सुपिन मिली। इसने किस रिवर का निर्माण किया? टॉन्स रिवर का, ठीक है। टॉन्स रिवर को ही उत्तराखंड में तमसा रिवर कहा जाता है, ठीक है, तमसा रिवर भी कहा जाता है टॉन्स को ही। एंड टॉन्स ही उत्तराखंड में यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी है, राइट। टॉन्स ही क्या है? उत्तराखंड में यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी। फिर टॉन्स बह रही है आगे की तरफ और फिर किस में मिल जाती है ये? यमुना में मिल जाएगी। किस प्लेस पे? कलसी पे, ठीक है। एग्जैक्ट कलसी पे ये नहीं मिलती है, कलसी बहुत बड़ा एरिया है, तो कलसी के पास ही, मतलब खोदर माजरी के नज़दीक ही, ठीक है। तो खोदर माजरी के पास ही जो है ये, आपकी जो टॉन्स रिवर है ये किस में मिल जाती है? यमुना में ही। मेनली कलसी कहा जाता है, बट कलसी थोड़ा दूर पड़ता है, ठीक है। तो खोदर माजरी पे ही आपकी जो ये टॉन्स रिवर है वो किस में मिल जाती है? यमुना में। क्लियर? तो फर्स्ट रिवर हो जाती है हमारे पास टॉन्स। अब बात करते हैं शिमला की कि शिमला में Yamuna River की कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो ट्रिब्यूटरी है उसका नाम है पब्बर, राइट, पब्बर। तो पब्बर जो है वो चांसल के पास से निकलती है, ठीक है, और इस तरह से आगे की तरफ बढ़ेगी और किस में मिल जाएगी ये? टॉन्स में, ठीक है। देख रहे हैं आप, तो पब्बर जो है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये है टॉन्स की, राइट। एंड पब्बर निकलती कहाँ से है? तो पब्बर निकलती है चांसल के पास से, ठीक है। चांसल से ये निकल रही है, शिमला में बहेगी एंड उत्तराखंड में जाके ये टॉन्स में मिल जाती है। तो टॉन्स में किस प्लेस के पास मिलती है? ये मिलती है त्यूणी जगह पे, ठीक है। त्यूणी के पास एक छोटी सी जगह है, उसका नाम है चक्राता, ठीक है, चक्राता। तो चक्राता प्लेस पे जो है वो पब्बर रिवर किस में मिल जाती है? टॉन्स में, राइट, टॉन्स में। तो ये मेन रिवर हो गई हमारी जो पब्बर रिवर है। इन पब्बर की जो है वो बहुत सारी छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज हैं शिमला की ही, तो वो देखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है आंध्रा, ठीक है, आंध्रा। तो चिड़गांव के पास ये जो आंध्रा रिवर है, आंध्रा रिवर पब्बर में मिलती है किस प्लेस पे? चिड़गांव, ठीक है। चिड़गांव शिमला में ही एक जगह है, तो चिड़गांव के पास ये जो आंध्रा नदी है वो किस में मिल जाएगी? पब्बर नदी में। एक छोटी सी और यहाँ पे रिवर है, उसका नाम है तांगनू रोमई, ठीक है। इसका नाम क्या है? तांगनू रोमई, ठीक है, तांगनू रोमई। तो ये जो तांगनू रोमई है ये भी किस में जाके मिल जाती है? पब्बर में ही, ठीक है। फिर आपको खड़ा पत्थर मिलता है, तो खड़ा पत्थर वाले एरिया से एक रिवर निकलती है, इसका नाम है पटसारी नदी, ठीक है। इसका नाम क्या है? पटसारी। तो ये जो पटसारी नदी है ये कहाँ से निकल रही है? खड़ा पत्थर वाले एरिया से निकल रही है, किस में जाके मिल जाएगी? तो पब्बर रिवर में ही आगे चल के ये मिल जाएगी, ठीक है। बिशकुल्टी एक रिवर है जो कि हाट कोटी में आगे मिल जाएगी, किससे? पब्बर से, ठीक है। तो उसका नाम है बिशकुल्टी, बिशकुल्टी, तो ये जो बिशकुल्टी रिवर है ये पब्बर रिवर में कहाँ पे मिलती है? हाटकोटी एरिया में, ठीक है, हाटकोटी एरिया। तो ये जो चार रिवर्स हैं, ये चार रिवर्स किसकी ट्रिब्यूटरी हैं? पब्बर की। कौन कौन सी चार? सबसे पहले आंध्रा, ठीक है, आंध्रा, ए से आंध्रा है, दूसरी है आपके पास तांगनू रोमई, ठीक है, तीसरी है पटसारी और चौथी है बिशकुल्टी, राइट, बिशकुल्टी। तो ये जो फोर ट्रिब्यूटरीज हैं ये होगी पब्बर की। और पब्बर किसकी ट्रिब्यूटरी है? तो टॉन्स की, ठीक है, टॉन्स दिख रहा है आपको, ये है टॉन्स की। तो टॉन्स किस में जाके मिल जाती है आगे चल के? Yamuna में। क्लियर। अब देखिए ये जो बाउंड्री वाला एरिया है Sirmaur और Uttrakhand की, बस इस बाउंड्री पे ही जो है एक और छोटी सी रिवर इसमें आके मिल जाती है। उस रिवर का नाम है, है मिनस रिवर, ठीक है, मिनस, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट रिवर है मिनस, बहुत छोटी सी ही रिवर है। तो ये जहाँ पे ये बाउंड्री है, जहाँ पे ये मिल रहे हैं, इस प्लेस पे ही मिनस रिवर इसमें मिल जाती है। एंड Sirmaur का ये जो शिलाई वाला एरिया है, ठीक है, यहाँ पे एक छोटी सी रिवर है, उसका नाम है सूर्यमुखी रिवर, ठीक है जी, सूर्यमुखी रिवर। तो ये जो सूर्यमुखी रिवर है वो भी आगे चल के टॉन्स में ही मिल जाती है। तो इस तरह से हमारा जो ये शिमला वाला एरिया है वो कवर होता है, कौन कौन से ट्रिब्यूटरीज वहाँ पे हैं। चलिए अब बात करते हैं Sirmaur की कि Sirmaur में इंपॉर्टेंट रिवर कौन कौन सी हैं जो कि Yamuna की ट्रिब्यूटरीज हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है Giri river, right, Giri river most important river है और ये ओरिजिनेट होती है शिमला से। तो शिमला का जो जुब्बल वाला एरिया है वहाँ पे आपको एक पीक मिलती है, ठीक है, वहाँ पे आपको एक पीक मिलती है, इसका नाम है कूपर पीक, ठीक है, कूपर पीक, ठीक है, इसे ही कुप्पड़ चोटी भी कहा जाता है, कुप्पड़ चोटी भी यही है एंड कुप्पड़ घाटी भी यही है, कपूर घाटी भी यही है। तो कुप्पड़ कह लीजिए, कपूर कह लीजिए, कूपर कह लीजिए, तो ये सारे के सारे जो नाम हैं वो किसके हैं? कुप्पड़ घाटी के ही हैं। तो कुप्पड़ घाटी से ही कौन से रिवर ओरिजिनेट होती है? गिरी रिवर। गिरी रिवर को क्या कहा जाता है? गिरी गंगा, ठीक है, तो आप गिरी गंगा भी बोल सकते हैं एंड गिरी रिवर भी वही है। तो ये कपूर घाटी से देखिए ओरिजिनेट हो रही है एंड फिर ये सोलन एंड Sirmaur के बॉर्डर के ऊपर चलेगी, ठीक है, ये, और उसके बाद मुड़ जाएगी ये Sirmaur की तरफ को, और Sirmaur को दो बराबर भागों में बांटते हुए ये जो गिरी रिवर है आगे की तरफ बढ़ेगी एंड आगे चल के ये कौन से रिवर में मिल जाएगी? Yamuna River में। तो इस तरह से जो ये गिरी रिवर है वो Sirmaur को टू पार्ट्स में डिवाइड करती है, ठीक है। अब आप देखें गिरी रिवर है तो गिरी रिवर का जो राइट साइड है उसे कहा जाता है गिरी आर वाला एरिया, ठीक है, एंड जो लेफ्ट साइड है उसे कहा जाता है गिरी पार। तो गिरी आर एंड गिरी पार, ठीक है। गिरी आर को ही सिस गिरी कहा जाता है एंड गिरी पार को बोलते हैं ट्रांसगिरी। तो सिस गिरी एंड ट्रांसगिरी में Sirmaur को कौन डिवाइड करता है? गिरी रिवर ही डिवाइड करेगी, ठीक है। तो गिरी रिवर आई और कहाँ पे मिल गई ये फिर? Yamuna में। तो Yamuna में किस प्लेस पे मिलती है? उस जगह का नाम है मुकामपुर, ठीक है, क्या नाम है उधर का? मुकामपुर।
एंड मुकामपुर में भी अगर आप एग्जैक्ट प्लेस देखें तो वो है रामपुर घाट, ठीक है जी, रामपुर घाट। तो मुकामपुर में, मुकामपुर है पौंटा, यहाँ पे पौंटा साहिब है, तो पौंटा साहिब के पास जो है वो मुकामपुर जगह है। एंड मुकामपुर के पास एग्जैक्ट प्लेस है रामपुर घाट, जहाँ पे जो ये गिरी रिवर है किसमें मिल जाएगी, Yamuna River में मिल जाएगी, राइट। तो सबसे पहली ट्रिब्यूटरी है इसकी अश्वनी खड्ड, ठीक है, अश्वनी खड्ड। एंड अश्वनी खड्ड जो है देखिए शिमला से ओरिजिनेट होती है। शिमला के पास जो जुनगा एरिया है, ठीक है, जुनगा, जुनगा, शिमला में कौन सा एरिया है, जुनगा एरिया है। जुनगा एरिया से ओरिजिनेट हो रही है अश्वनी रिवर। शिमला के बाद ये ट्रैवल करेगी सोलन में, एंड सोलन के बाद ये जो है गिरी रिवर में मिल जाती है साधु पुल वाले एरिया में, ठीक है, साधु पुल, साधु पुल। तो कहाँ पे जो है वो अश्वनी खड्ड मिलती है गिरी में, तो वो प्लेस है साधु पुल वाला एरिया, ठीक है। निकलती है जुनगा से एंड साधु पुल वाले एरिया में मिल जाएगी किसमें, गिरी रिवर में। अश्वनी की जो वो दो सहायक नदियां भी हैं, दो छोटी छोटी ट्रिब्यूटरी हैं अश्वनी की ही। उन दो ट्रिब्यूटरीज का नाम है कवाल, ठीक है जी, कवाल रिवर, और दूसरे का नाम है पेखी रिवर। तो कवाल और जो पेखी है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, अश्वनी की ट्रिब्यूटरी है। आगे चल के किस में मिल जाएंगी, ये गिरी में मिल जाएंगी। Sirmaur में ये वाला जो एरिया है ये है धारटी धार वाला एरिया, ठीक है। धारटी धार वाले एरिया से एक रिवर ओरिजिनेट होती है, इसका नाम है जलाल रिवर, और ये ददाहू वाले एरिया में मिल जाएंगी गिरी में ही, ठीक है। तो जो जलाल है, जलाल, तो जलाल रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है, धारटी धार से, राइट, धारटी धार से, और ये आगे चल के ददाहू, ददाहू वाले एरिया में मिल जाएंगे किसमें, गिरी रिवर में। क्लियर। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है Sirmaur में, इसका नाम है बाटा रिवर, ठीक है, बाटा रिवर। देखिए यहाँ पे आपको नाहन वाला एरिया मिलेगा, ये वाला जो एरिया है नाहन है, एंड नाहन के साउथ से, ठीक है, नाहन के साउथ से एक रिवर ओरिजिनेट होती है, इसका नाम क्या है, Bata river. Clear, Bata river. And Bata river जो है वो गिरी में नहीं मिलती है, ये डायरेक्ट जो है वो यमुना में जाके मिल जाएगी। किस प्लेस पे, बाटा मंडी पे ही। तो बाटा रिवर जो है वो यमुना में मिलती है किस प्लेस पे, बाटा मंडी, ठीक है, बाटा मंडी प्लेस पे। तो बाटा मंडी प्लेस पे ही जाके ये मिल जाएगी इस रिवर में। बाटा रिवर का ही एक और नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछा गया है। तो बाटा रिवर का नाम क्या है, जल मूसा का खाला, ठीक है, जल मूसा का खाला। क्लियर। थोड़ा सा यूनिक समझ लीजिए, थोड़ा सा अजीब नाम समझ लीजिए। तो बाटा का नाम क्या है दूसरा, जल मूसा का खाला। क्लियर, जल मूसा का खाला किसका नाम है, तो बाटा का ही नाम है। बाटा की जो है वो दो ट्रिब्यूटरीज हैं, बाटा की दो ट्रिब्यूटरीज मिलेंगी, दो सहायक नदियां हैं, उन दोनों के नाम भी इंपॉर्टेंट हैं। एक का नाम है खारा का खाला, ठीक है, खारा का खाला, ठीक है, खारा का खाला। और दूसरा नाम है कंसेर खाला, कंसेर खाला, ठीक है। तो जो खाला खाला है ये किसके नाम है? ये सारे के सारे नाम हैं बाटा के ही। क्लियर? तो बाटा नाहन के साउथ से ओरिजिनेट होती है और किसमें मिल जाती है ये? Yamuna में ही। किस प्लेस पे? बाटा मंडी प्लेस पे। उसका नाम क्या है? जलमोसा का खाला है। दो ट्रिब्यूटरीज हैं उनकी, कंसेर खाला, ठीक है, और खारा का खाला। क्लियर? आपको याद रखनी है ये। इसके अलावा आप देखें नाहन के साउथ से ही एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर ओरिजिनेट होती है जिसका नाम है Markande river. Clear? Markande river. और मार्कंडे रिवर गिरी नदी में नहीं जाती है, मार्कंडे रिवर हरियाणा की तरफ को फ्लो करती है, ठीक है, ये हरियाणा की तरफ को फ्लो करेगी और आगे तक बह जाएगी। मार्कंडे रिवर के बैंक पे आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस दिखाई देगा, उसका नाम है सुकेती फॉसिल पार्क। पूरे एशिया का सबसे पुराना जो फॉसिल पार्क है जो कि उसी प्लेस पे बनाया गया जहाँ उसके अवशेष मिले थे, वो कौन सा पार्क है? सुकेती फॉसिल पार्क है। तो सुकेती फॉसिल पार्क कौन सी रिवर के बैंक पे आपको मिलता है? मार्कंडे रिवर के बैंक पे ही, ठीक है, मार्कंडे रिवर, ठीक है, इंपॉर्टेंट रिवर है मार्कंडे रिवर। एंड इसी के साथ एक और रिवर है यहाँ पे, घग्गर रिवर, ठीक है, उसका नाम क्या है? घग्गर, घग्गर नदी। तो घग्गर नदी भी जो है वो आगे हरियाणा की तरफ को ही फ्लो करती है एंड आगे फिर वो बह जाएगी। तो इस तरह से आप देखिए ये सारी की सारी रिवर्स आपको कहाँ मिलती है? Sirmaur में। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर कौन सी है? गिरी रिवर है, जो कि Sirmaur को टू पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, गिरी आर, गिरी पार, सिसगिरी एंड ट्रांसगिरी। कहाँ पे मिलती है ये? मुकामपुर प्लेस में मिल जाएगी Yamuna में जाके। एंड अश्वनी रिवर आ रही है, कवाल खड एंड पेकी खड, उसकी दो ट्रिब्यूटरीज हैं। फिर आप देखिए जलाल खड है, ठीक है, ददाहू वाले प्लेस में ये मिल जाएंगी। घग्गर चलेगी हरियाणा की तरफ को, मार्कंडे भी चलेगी आगे ही। बाटा रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है, दो उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, कौन सी थी? एक थी कंसेर खाला और दूसरी थी खारा का खाला। क्लियर? तो इस तरह से जो है हमारी ट्रिब्यूटरीज Sirmaur की कंप्लीट होती हैं। तो हमने देखिए Sirmaur की ट्रिब्यूटरीज देख ली हैं, शिमला की ट्रिब्यूटरीज देख ली हैं, Uttrakhand में कौन कौन सी सहायक नदियां हैं Yamuna की वो देख ली हैं। तो आपको क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं रिवर से, तो सबसे पहले तो ओरिजिन आपको पता होना चाहिए कहाँ से वो ओरिजिनेट हो रही है। दूसरा है नाम, ठीक है, आपको नाम पता होना चाहिए क्या क्या उसके नाम है, किस नाम से उन्हें पुकारा जाता है और क्यों पुकारा जाता है। तो नाम, उसकी लेंथ क्लियर होनी चाहिए कि Himachal Pradesh में कितनी बह रही है Yamuna, कितना पढ़ा हमने अभी, 22 किलोमीटर्स बह रही है, ठीक है। तो Himachal Pradesh की सबसे छोटी नदी भी यही होगी। catchment एरिया कितना है वो आपको क्लियर होना चाहिए और जो ट्रिब्यूटरीज क्लियर होनी चाहिए। मेनली क्वेश्चन जो है वो ट्रिब्यूटरी से ही पूछा जाता है कि जो टॉन्स है वो किसकी सहायक नदी है, जो गिरी है वो किसकी सहायक नदी है, कवाल खड किसकी सहायक नदी है, जो पब्बर है वो किसकी सहायक नदी है। अब पब्बर किसकी सहायक नदी है?
है तो टॉन्स की, ठीक है, बट टॉन्स किसमें मिल रही है आगे चल के? Yamuna River में ही, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि पब्बर जो है वो किसकी सहायक नदी है, तो इसका जो आंसर है आपके ऑप्शंस पे ही डिपेंड होगा कि क्या आपको ऑप्शन दिए जा रहे हैं। अगर आपको ऑप्शन दिए जाते हैं टॉन्स, गिरी, जलाल, बाटा, तो किसकी होगी फिर? टॉन्स की होगी, ठीक है। अगर आपको ऑप्शन दिए जाते हैं सतलुज, रावी, व्यास, यमुना, तो किसकी होगी? यमुना की होगी। क्लियर? तो इस तरह से आपको रिवर से क्वेश्चन पढ़ते हैं। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। मैप के थ्रू जो है आपको ट्रिब्यूटरीज की थोड़ी लोकेशन का आइडिया होगा कि कहाँ से जो है वो ओरिजिनेट होती है एंड कहाँ पे जाके मिल रही है किस रिवर में। तो कोशिश कीजिएगा आप इन्हें मैप पे ड्रॉ कर पाएँ, ठीक है। जितनी आपकी मैपिंग अच्छी होगी, जितनी आपकी लोकेशंस क्लियर होंगी, उतनी लॉन्ग लास्टिंग आपको चीज़ें याद रह जाती हैं, ठीक है। थोड़ा है ये टॉपिक ऐसा कि याद रखने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट अगर आप दो तीन बार इन्हें पढ़ोगे तो आपको चीज़ें याद रह जाएंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। Okay, bye.